Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Manish Gupta and you're watching BSCG lectures. तो गाइस एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। जैसा कि आप सभी जानते हैं BZYCT-131 आपका कोर्स कोड है, एनिमल डाइवर्सिटी आपके बुक का नाम है एंड यूनिट 12 जो आज न्यू यूनिट हम स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है पाइसिस। पाइसिस के बारे में आज हम पढ़ेंगे और पाइसिस से पहले हमने क्या पढ़ा था ये भी थोड़ा सा जानना ज़रूरी है। तो देन आप सभी को मैं बता दूं, हमारा प्रीवियस टॉपिक जो था, जो कि आप सभी ने पढ़ा होगा मे बी, एग्नेथा था। क्या था गाइस? एग्नेथा था, जिसमें कि हमने पेट्रोमाइजोन्टिटा जस्ट लास्ट टॉपिक हमने कवर करा था। तो आई होप सो आपने प्रीवियस वीडियो भी वॉच करी होगी, ठीक है। तो देन वीडियो को आने में थोड़ी सी देर हो चुकी है इस बार, बट हम कोशिश करेंगे फिर से एक बार रेगुलर होने की और आपको time to time video provide कराने की। देन आज की बात कर ले तो आज का जो टॉपिक होने वाला है, जैसे कि मैंने बता ही दिया है कि पाइसिस है, पाइसिस के बारे में हम पढ़ेंगे। और पाइसिस में हम क्या पढ़ेंगे, क्योंकि चैप्टर जो है बहुत बड़ा है गाइज, तो एक दिन में तो संभव नहीं है, कई सारे पार्ट्स आने वाले हैं इसके, तो आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा और थोड़ा सा क्या है अपनी कंसिस्टेंसी और कंसंट्रेशन दोनों ही दिखाना पड़ेगा। कंसिस्ट-, जस्ट कंसिस्टेंसी मैं दिखाऊंगा वीडियो के मामले में, कंसंट्रेशन आपको दिखाना पड़ेगा। तो देन गाइज यहाँ पे इंट्रोडक्शन है हमारा और क्या है जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में हम पढ़ेंगे पाइसिस में, बस छोटा सा ज़्यादा आज हम, अ, डिटेल में हम नहीं जाएंगे। Then for more updates you can subscribe our, uh, Telegram channel at the rate bio lecturer, link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। वहीं पे मैंने नोट्स वगैरह जो भी आपके चैप्टर के रिगार्डिंग नोट्स होते हैं, सॉल्ड असाइनमेंट हो गया और IGNOU से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन वगैरह जो होते हैं मैं उसी पे शेयर करता रहता हूँ टाइम टू टाइम, तो उसे भी जाके सब्सक्राइब कर दीजिए। देन यहाँ पे हम आ जाते हैं टॉपिक पे, क्योंकि ये आप सभी का नया चैप्टर है, नया यूनिट होने वाला है और, अ, बहुत ही, अ, क्या है मेहनत के साथ हम यूनिट, अ, 13 तक पहुंच गए हैं। ये भी हमारे लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है और कोशिश करेंगे कि एग्जाम से पहले पहले आपका ये जो बुक है पूरा समाप्त कर दें, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या टॉपिक है, पाइसिस है और स्ट्रक्चर को एक बार हम देख लेते हैं, नज़र डाल लेते हैं। तो देखिए गाइस, स्ट्रक्चर जो है सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ेंगे और ऑब्जेक्टिव्स थोड़ा बहुत जान लेंगे कि भैया पढ़ने के बाद हमें क्या-क्या समझ में आने वाला है, ठीक है। Then general characteristics and classification के बारे में जानेंगे। उसके बाद हम cartilaginous fishes और जिसे हम क्या है chondricthyes कहते हैं, जिसमें कि सब क्लास इस, अ, क्या है, इलास्मोब्रांची एंड सब क्लास होलोसेफेली के बारे में पढ़ेंगे। देन इसी प्रकार से हमारा bony fish भी है, जिसे हम क्या कहते हैं ऑस्टियोथीज कहते हैं, जिसमें हमारा क्लास जो है एक्टिनो पैट्रिजी और क्या है, अ, क्लास, अ, सैरको पैट्रिजी के बारे में हम पढ़ेंगे। देन ऑस्मो रेगुलेशन के बारे में ही पढ़ेंगे कि फिशेज में ऑस्मो रेगुलेशन किस प्रकार से होता है और फ्रेश वाटर फिशेज में किस तरीके से होता है ऑस्मो रेगुलेशन और मरीन फिशेज में किस तरीके से होता है ऑस्मो रेगुलेशन, इन सभी के बारे में भी हम डिटेल में पढ़ेंगे। देन उसके बाद summary, terminal question and then their answers are available in your, in your block. Okay, then introduction यहाँ पे हमारा स्टार्ट होता है। तो देन इंट्रोडक्शन में इससे पहले स्टार्ट करूँ, आप फटाफट अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को जाके सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे वीडियोस की जो नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। देन गाइज एक बार फिर से आप सभी से माफ़ी मांगना चाहता हूँ कि क्योंकि जो हमारी कंसिस्टेंसी होती है बीच बीच में ख़राब हो जाती है, क्योंकि लगातार वीडियो डालते डालते हमसे कई जो स्टूडेंट्स हैं नाराज़ भी हो जाते हैं। खैर उन सभी के लिए थोड़ी सी सॉरी मेरे तरफ से, है ना, थोड़ी नहीं पूरी ले लीजिए सॉरी, ठीक है। कोशिश करेंगे कंसिस्टेंसी के साथ आए, क्योंकि मुझे भी थोड़े बहुत काम होते हैं और कभी-कभी तबीयत वगैरह डाउन हो जाती है मेरी, तो देन बना नहीं पाता हूँ वीडियो। तो देन यहाँ इंट्रोडक्शन यहाँ पे मैं पहले बताऊँ आपको, तो इससे पहले हमने जो जो चीज़ें पढ़ी थी उनको भी थोड़ा सा रिमाइंड कर लेते हैं। तो देन गाइज यहाँ पे जब हमने जस्ट ये जो चैप्टर है स्टार्ट करा, जस्ट आज हमारा पाइसेस है, पाइसेस के बारे में पढ़ेंगे। तो देन उससे पहले हमने क्या है यूरोकोडेट्स के बारे में जाना था गाइज। क्या है गाइज, यूरोकोडेट्स के बारे में हमने जाना था। यूरोकोडेट्स नहीं, जस्ट कॉर्डेटा के बारे में जाना था, ठीक है। और ये सभी आपके जितने भी class, phylum, sub phylum, super class, ये सभी आपके कॉर्डेटा में आते हैं। तो गाइज कोडेटा, कोडेटा के फीचर्स मुझे बार बार बताने की जरूरत नहीं है, अगर आपने प्रीवियस वीडियोस वॉचेस करे होंगे, वॉच देखा होगा तो देन आप सभी को मालूम होगा। यूरोकोडेटा और सिफेलोकोडेटा, इन दोनों को हम प्रोटोकोडेट के अंदर लेते हैं, यानी ये दोनों को हम क्या है गाइज प्रोटोकोडेट कहते हैं। एक बार मैं फिर से आप सभी को बता देता हूँ, जस्ट आप भूल गए होंगे ना, रिकॉल रिमाइंड कराना भी तो मेरा ही काम है। प्रोटोकोडेट, कोडेटा, ठीक है। देन गाइज प्रोटोकोडेटा से हमें कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि हमने इसके बारे में जितना जानना था उतना जान लिया है, क्योंकि मेन हमारा फोकस कहाँ पे है, वर्टिब्रेटा पे है। वर्टिब्रेटा यानी जिसमें वर्टिब्रा मौजूद होता है उसकी बात हम करेंगे, बैकबोन जिसके अंदर प्रेजेंट होता है, या फिर कहें क्रेनिएटा, क्रेनियम में मोस्ट मतलब आ, क्या कहते हैं एक आइडेंटिकल फीचर है जो कि वर्टिब्रेटा में पाया जाता है, ठीक है। क्रेनिएटा यानी जो स्कल कवर होता है, या मैं कहूँ ब्रेन कवर होता है, ब्रेन केस जिसे कहते हैं, अगर किसी ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट होता है तो उसको हम जस्ट क्रेनिएटा के अंदर या वर्टिब्रेटा के अंदर डालते हैं, क्योंकि बहुत से स्पीसीज वैसे भी हैं जिनके पास क्या है गाइज जस्ट वर्टिब्रा नहीं पाया जाता है एक ना एक लाइफ स्टेजेस में, ठीक है। नोटोकोड पाया जाता है, बट किसी नोटोकोड जब रिप्लेस हो जाता है तो इसके बाद उसके कोई सपोर्टिव फीचर मतलब सपोर्टिव बोन लाइक स्ट्रक्चर नहीं प्रेजेंट होता है कई ऑर्गेनिज्म में। देन उससे पहले आ, बात हम ये कर लें कि जब हमने आपको वर्टिब्रेटा बताया तो देन उसके बाद हमारा चैप्टर कौन सा आया था, जस्ट नेक्स्ट यूनिट हमने यानी प्रीवियस यूनिट हमने पढ़ा था एग्नेथा के बारे में। और एग्नेथा के बारे में आप सभी ने क्या है जस्ट इसे हम साइक्लोस्टोमेटा भी कह देते हैं, क्या कह देते हैं गाइस, साइक्लो वाई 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 कैसे बनाते हैं, हाँ साइक्लो स्टोमेटा, स्टोमेटा साइक्लोस्टोमेटा क्यों कहते हैं हम, क्योंकि इनका मुंह कैसा होता है गाइस, गोल होता है और ये ज्यादातर शकर होते हैं, यानी ये शक करते हैं, ब्लड शक करते हैं, ठीक है। उसमें ही हमने क्या है जस्ट मिक्सनी के बारे में पढ़ा था, मिक्सनी, मिक्सनी जस्ट एक क्लास है और एग्नेथा आपका सुपर क्लास है। जॉलेस फिशेस कहते हैं इन्हें हम, क्या कहते हैं गाइस, जॉलेस फिशेस कहते हैं, ठीक है। एक बार रिकैप कर रहा हूं, ठीक है, ऐसा मत समझना कि मैं दोबारा वही चीजें पढ़ा रहा हूं। एंड मिक्सनी में हमने क्या है hagfishes के बारे में जाना था, hagfishes के बारे में जाना था। इसी प्रकार से पेट्रोमाइजोंटिडा, बड़ा ही गजब नाम है, पेट्रो, शॉर्ट वर्ड में लिख देता हूँ, पेट्रोमाई, Petromyzontida, ठीक है। इनको हम क्या कहते हैं, lamprey, यानी हमने पिछली बार lamprey के बारे में पढ़ा था। बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक, मेरे को तो बड़ा आ, क्या कहूँ, बहुत ही अच्छा लगता है ये स्पीसीज जो lamprey है, ठीक है। तो देन गाइज हमने क्या है, जॉड फिशेस या फिर क्या है जॉ फिशेस के बारे में, जॉलेस, जॉलेस फिशेस के बारे में, सॉरी जॉलेस फिशेस के बारे में हमने पढ़ लिया है। अब देन हम बात करेंगे उन ऑर्गेनिज्म के बारे में जिनके पास जॉज पाए जाते हैं, यानी जॉड ऑर्गेनिज्म के बारे में हम जानेंगे, जॉड स्पीसीज के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो गाइज जॉड स्पीसीज में हम बात करें तो जॉड स्पीसीज में आपके पिसेस भी आते हैं और उसके बाद टेट्रापॉड्स भी आते हैं, ठीक है। पाइसिस भी आते हैं और टेट्रापॉड्स भी आते हैं। आप देखिए पाइसिस जो है आज का हमारा टॉपिक है और इसको हम स्टडी करने वाले हैं। देन टेट्रापॉड्स उन्हें कहते हैं जिनके पास क्या पाया जाता है, इसके बारे में मैंने बता रखा है, बताइए बताइए बताइए। फोर लिम्स जिनके पास होते हैं या फिर कहूँ लिम्स जिनके पास होते हैं चलने के लिए, मतलब हाथ पैर जो भी होते हैं इनके पास, वो इनके प्रेजेंट होते हैं। जैसे कि हम बात कर लें एम्फीबिया, रेप्टाइला, है ना। रेप्टिला में आप देखोगे नहीं होते, लेकिन इसमें वेस्टिजियस होता है, इनका लिम्स होता है गाइस, वेस्टिजियस होता है, वेस्टिजियल ऑर्गन होता है। देन एविस की बात करें, एविस में प्रेजेंट होता है। मैमल की बात करें तो मैमल भी टेट्रापॉड में आपका आता है। तो देन यहाँ पे आप समझ गए होंगे, यहाँ पे टेट्रापोड के बारे में नहीं जानना, क्योंकि देखिए ग्नैथोस्टोमेटा की बात करें हम, ग्नैथोस्टोमेटा उन स्पीसीज को कहते हैं जिनके पास जॉज पाया जाता है गाइस। अब आपके पाइसिस के बारे में भी पाया जाता है जॉज और आपके टेट्रापोड्स में भी पाया जाता है। एग्नेथा हमने पिछला जो टॉपिक पढ़ा था वो आपके जितने भी थे वो आपके जस्ट जॉलेस स्पीसीज थे, यानी हमने lamprey के बारे में पढ़ा था, lamprey के पास जॉज प्रेजेंट नहीं था। hagfishes के बारे में पढ़ा था, hagfishes पे भी क्या था, जॉज नहीं था, जस्ट उनका माउथ कैसा था, राउंड माउथ था। तो देन आज गाइज हम किसके बारे में पढ़ने वाले हैं, तो पाइसिस के बारे में पढ़ने वाले हैं। अब पाइसिस को भी हम दो पार्ट में कैरेक्टराइज करते हैं। सबसे पहला हमारा क्या है बताइए बताइए, हम पहला है हमारा chondro chondric chondricthyes, chondricthyes, T H Y E S, okay. देखिए कॉन्ड्रिक का मतलब होता है गाइस, कॉन्ड्रिक का मतलब यहाँ पे जस्ट मैं एक्सप्लेन भी कर देता हूँ साथ साथ, यानी किसी ऑर्गेनिज्म का जो एंडो, एंडोस्केलेटन है गाइस, क्या हो एंडोस्केलेटन जो है, यहाँ पे ये भी लिख देता हूं मैं, कोई भी कंफ्यूजन लेके नहीं जाना है आपको। स्केलेटन किसका बना हो गाइस, एंडोस्केलेटन बना हो, कार्टिलेज का बना हो, कार्टिलेज का बना हो, लेस खाने वाला चिप्स नहीं, कार्टिलेज का बना हो गाइस, ठीक है। यानी थाइज का मतलब होता है guys fishes, fishes, F I S H E S, fishes, ठीक है। तो यानी वैसे स्पीसीज की हम बात करेंगे जिसमें कि क्या है, कार्टिलेज का एंडोस्केलेटन हो, और यानी ये क्या हो, कार्टिलेज फिश हो या फिर कार्टिलेज, cartilaginous fishes हो, ठीक है। तो ये आपके इस टाइप के फिशेज होते हैं जिनके पास जो एंडोस्केलेटन होता है उनका कार्टिलेज का बना होता है। बात करें इसके स्केल की, तो इनका स्केल जो है जस्ट प्लेकॉइड स्केल इन पे प्रेजेंट होता है। कौन सा स्केल प्रेजेंट होता है? प्लेकॉइड स्केल प्रेजेंट होता है। अब देखिए, हम बात कर रहे थे जस्ट एग्नेथा की बात कर रहे थे, और एग्नेथा में आप सभी को मालूम है कि एग्नेथा में कोई भी स्केल्स वगैरह प्रेजेंट नहीं था, स्केल्स एग्नेथा में प्रेजेंट नहीं था। जस्ट उनका जो स्किन जो है काफ़ी सॉफ्ट स्किन और एपिडर्मिस का जो भी है सॉफ्ट स्किन और स्लाइमी, क्या था, स्लाइमी स्किन था, है ना, स्लाइमी स्किन था जो कि म्यूकस रिलीज वगैरह करता रहता था, है ना, बड़ा ही चिपचिपा टाइप फिशेज वगैरह होते थे। तो देन यहाँ पे ऐसा सिचुएशन नहीं है। chondricthyes में आपको क्या है, स्केल्स मिलने वाले हैं भर के, यानी उसका जो सरफेस को जस्ट आप क्या है, जस्ट उसके बैकवर्डली, हाँ बैकवर्डली अगर उसको आप टच करते हो तो जस्ट आपको खुदरा सा महसूस होगा, जस्ट आपको ऐसा लगेगा कि जस्ट वो क्या है, जस्ट खुदरा सा है, है ना। और काफ़ी ज़्यादा शार्प भी होते हैं। जैसे कि हम बात कर लें आपके chondricthyes में क्या आते हैं, शार्क्स आते हैं, शार्क्स शार्क्स आते हैं। तो इनमें आपको क्या है, जस्ट इस तरीके का प्लेकॉइड स्केल देखने को मिलता है। किस तरीके का होता है प्लेकॉइड स्केल? तो कुछ इस तरीके का होता है, इस टाइप का होता है प्लेकॉइड स्केल, ठीक है। और इसके बारे में मैंने बहुत अच्छे से बताया, जितने भी स्केल्स हैं आपके, प्लेकॉइड हो चाहे रोम्बॉइड हो, कॉस्मोइड हो, गैनॉइड हो या फिर टेनॉइड स्केल हो, इन सब के बारे में मैंने B Z Y C T यहाँ पे साथ साथ पब्लिसिटी भी कर लेते हैं, B Z Y C T one three three जो हमारा कंपेरेटिव एनाटॉमी, एनाटॉमी बोल दो, जो भी बोल दो, ठीक है, जो एन, क्या है कंपैरेटिव एनाटॉमी जो आपकी बुक है एंड वर्टिब्रेट्स के, उसमें मैंने इसके बारे में जस्ट बताया है, स्केल्स के बारे में, डर्मल स्केल्स के बारे में बताया। ये जो आपके स्केल्स होते हैं कैसे होते हैं, डर्मल ऑरिजिन के होते हैं, ठीक है। ये जो फिशेज में स्केल्स पाए जाते हैं डर्मल स्केल्स होते हैं, डर्मल ऑरिजिन के बने होते हैं। तो देन इतना नहीं जाना। और ये बैकवर्डली फॉर्म्ड होते हैं। कैसे होते हैं गाइस? बैकवर्डली फॉर्म्ड होते हैं, बैकवर्डली डायरेक्शन में होते हैं, बैकवर्डली डायरेक्शन में होते हैं। इतना तो हमें नहीं जानना, जस्ट मैं एक आपको व्यू दे दे रहा हूं जिससे कि जब हम पर्टिकुलर इस टॉपिक को पढ़ेंगे तो देन आपको ये सारी चीजें याद रहेंगी। तो देन यहाँ chondricthyes के बाद आपका कौन सा फिश आता है, तो यहाँ पे आता है आपका ऑस्टियोथीज आता है। ऑस्टियोथीज कहते हैं ना, आ, हाँ ऑस्टियोथीज, ऑस्टिक, ऑस्टिकथिस, ठीक है, ऑस्टिकथीज, ठीक है, जस्ट स्मॉल वर्ड में लिख दिया मैंने, खैर कोई नहीं। ये आपके फिश, फिश जो होते हैं, यानी देखिए ऑस्टिक, ऑस्टिक या फिर ऑस्टियो कह ले हम, ऑस्टियो ये किससे रिलेट करता है? तो गाइस बोन से रिलेट करता है। किससे रिलेट करता है गाइस? बोन से रिलेट करता है। और थाइस तो मैंने बता ही दिया, फिश है ना। तो यानी वैसे फिश जो कि आपके बोन के एंडोस्केलेटन में फॉर्म होते हैं, इनका एंडोस्केलेटन कैसा हो गाइस? एंडोस्केलेटन कैसा हो, बोलिए बोलिए बोलिए, बोन का बना हो, बोनी हो, तो देन इन फिशेस को हम क्या कहते हैं? bony fishes कहते हैं, bony fishes कहते हैं। नॉर्मली इनमें कौन से फिशेस वगैरह आते हैं, तो जो भी हैं आपके जस्ट बिरचीज कह लीजिए या फिर रहू कह लीजिए, है ना, ये सारी जो फिशेज, रहू लिख देता हूँ जस्ट अच्छा लगेगा ये नाम, है ना। ये जो स्पीसीज है ये आपके ऑस्टियोथीज में आती है, ये बोन के उनके एंडोस्केलेटन बने होते हैं। साथ ही हम स्केल्स की बात कर लें इनकी स्केल्स की, तो इनमें स्केल्स कौन-कौन से पाए जाते हैं, तो यहाँ पे हम बात करेंगे रोम्बॉइड या फिर कॉस्मॉइड स्केल भी कह सकते हैं। क्या है गाइस, रोम्बॉइड या फिर कॉस्मॉइड, सॉरी कॉस्मॉइड कह रहा हूँ, ganoid, ganoid scale, ganoid, cycloid और टेनॉइड, टेनॉइड स्केल, ठीक है। गैनॉइड को हम रोम्बॉइड भी कह देते हैं क्योंकि इसका जो स्ट्रक्चर होता है गाइस रोम्बस लाइक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, इसलिए हम इसको रोम्बॉइड स्केल कहते हैं। कुछ इस टाइप का होता है, ठीक है, कुछ इस टाइप का होता है और इसके नीचे बेस होता है, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार के इनके डर्मल डेरिवेटिव्स इनमें पाए जाते हैं, डर्मल स्केल्स पाए जाते हैं। क्यों होते हैं तो इसके भी बताना पड़ेगा मुझे, क्या जस्ट इसको मैकेनिकल इंजरी से बचाते हैं, और जो मैकेनिकल इंजरी से भी, मैकेनिकल इंजरी से भी, और साथ ही साथ किससे बचाते हैं बताइए मेरे दोस्त, मेरे भाई बहन जो भी हैं बताइए इनको। जस्ट जो आ, एक प्रकार का जो फ्रिक्शन है गाइस, वाटर का फ्रिक्शन, फ्रिक्शन से भी इनको जस्ट प्रोटेक्ट करते हैं, ठीक है, क्योंकि वाटर में फ्रिक्शन बहुत ज़्यादा होता है एज कंपेयर देन एयर, है ना, और क्या कहते हैं जस्ट भी जो है एयर के मुकाबले वाटर में फ्रिक्शन थोड़ा ज़्यादा होता है, ठीक है, तो उसको मूवमेंट करने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। तो देन यहाँ पे आपके स्केल्स वगैरह प्रेजेंट होते हैं, और साथ ही जो भी बाहर से जो बैक्टीरिया या फंगस या फिर जो भी पैथोजेंस का जो अटैक ना हो सके, देन इससे भी इसको प्रोटेक्ट करने का काम होता है। तो इतना तो ठीक है। देन आपके साइक्लॉइड सॉरी cartilaginous fishes जो है मोस्टली आपके मराइन होते हैं गाइस, क्या होते हैं, मराइन होते हैं। और यहाँ पे हम बात कर लें bony fishes की, तो ये ज़्यादातर आपके फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं, ठीक है, फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये तो नॉर्मली मैंने आपको इतना सा बता दिया है कि आपको एक आइडिया हो जाए कि हम बात किनकी करने जा रहे हैं और क्या-क्या चीज़ हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो कॉन्ड्रिक chondricthyes और ऑस्ट्रिकथाइज जो आपके बहुत ही बड़े चैप्टर हैं, जस्ट बड़ा ही टॉपिक है, चैप्टर नहीं बहुत ही बड़ा टॉपिक है, तो देन इनको धीरे धीरे पढ़ेंगे, ठीक है। तो इतना आपको समझ में आ गया होगा। तो देन यहाँ पे हम देख लें एक बार इंट्रोडक्शन में बुक आपकी क्या कह रही है, ठीक है। तो देखिए गाइज यहाँ पे हम बात कर रहे थे इंट्रोडक्शन की, तो देखिए नॉर्मली हमने क्या है सबसे पहले एग्नेथन्स के बारे में पढ़ा था, जैसे कि अभी मैंने वीडियो में बता भी दिया है कि हमने एग्नेथन्स के बारे में पढ़ा था, और एग्नेथन कैसे होते हैं, आपके जॉलेस फिशेज होते हैं। और उससे पहले हमने कुछ एक्सटिंक्ट स्पीसीज के बारे में भी जाना था जो कि अर्लीस्ट वर्टिब्रेट्स में आते हैं। क्या आते हैं गाइज, अर्लीस्ट, अर्लीस्ट वर्टिब्रेट। तो वैसे वर्टिब्रेट को हम अर्लीस्ट वर्टिब्रेट्स कहते हैं। यहाँ पे जस्ट मैं बताता पहले एक बार लिख लेता हूँ तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, वर्टिब्रेट्स।
गाइज अर्लीस्ट वर्टिब्रेट्स की बात करें हम, वैसे स्पीसीज जो कि गाइज एक्सटिंक्ट हो चुके हैं आज के समय पे, इनकी जो एग्जिस्टेंस है वो नहीं है, यानी ऑस्ट्रेकोडर्म, ऑस्ट्रेको, ऑस्ट्रेकोडर्म, डम, ठीक है। तो गाइज ये जो ऑस्ट्रेकोडर्म है ये भी आपके जॉलेस फिशेस हुआ करते थे और एक समय पे ये मतलब डेवोनियन हो गया या फिर डेवोनियन या फिर सिलूरियन पीरियड में इनका एग्जिस्टेंस पाया जाता था। ये काफ़ी बार मैंने बता रखा है, ठीक है। आ, ये सब पीरियड है, ठीक है, ये सब पीरियड पैलेजोइक एरा में जस्ट डेवोनियन और सिलूरियन पीरियड में ये जस्ट पाया जाता था, एरा में पाया जाता था। ये जॉलेस फिशेस हुआ करते थे और इनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कवर भी आ, पाया जाता था, ठीक है। आ, बात करें एक ग्रुप जो है ऑस्ट्रोको, ऑस्ट्रेकोडर्म का, वही आगे चल के आपका राइज हुआ। जस्ट ऑस्ट्रेकोडर्म की बात कर रहे हैं गाइज, ऑस्ट्रेकोडर्म जॉलेस फिशेस ही होते हैं ना ऑस्ट्रेकोडर्म। एक बार मेरे को कंफ्यूजन है, जस्ट मैं एक बार चेक कर लेता हूँ बुक में, ठीक है। जस्ट मेरे पास भी एक बुक है तो एक बार मैं चेक कर लेता हूँ कि ऑस्ट्रेकोडर्म जो होते हैं गाइस आपके क्या होते हैं, जॉलेस फिशेस होते हैं या फिर आपके बताइए बताइए क्या होते हैं, अ, ज, अ, ये क्या कहते हैं, जस्ट जॉड फिशेस होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक बार मैं चेक कर लेता हूँ जिससे कि आपको कोई गलत इन्फॉर्मेशन ना जाए, ठीक है। तो गाइस जैसा कि मैं यहाँ पे बता दूं आपके, ये जो आपके ऑस्ट्रेकोडर्म फिशेस होते हैं या डंकन ऐसे ही करके कुछ नाम भी है उनका, तो वो होते हैं आपके, अरे भाई मिल जा, कहाँ चला गया, where is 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 where is, हाँ तो देखिए गाइस, हाँ मैं सही कह रहा था, जॉलेस फिशेस ही होते हैं, ठीक है। तो माफ़ी चाहते हैं इतना थोड़ा देरी करने के लिए, ये मैं जानता था कि जॉलेस होते हैं, यहाँ पे लिखा भी है। देन यही आगे चल के देखिए यहाँ पे कंफ्यूजन इसलिए हो रही थी क्योंकि ऑस्ट्रेकोडर्म ही आगे चल के क्या है, ग्नैथोस्टॉम्स यानी वैसे स्पीसीज वैसे एनिमल्स के जस्ट वो बने कि उनसे ही राइज हुआ, जस्ट उन जॉज वगैरह जो है ना इनके ऑस्ट्रेकोडर्म से ही आया, ठीक है। देन इनका जो असेंबलेज है गाइज इस एनिमल का, इनमें बहुत ही ज़्यादा डाइवर्सिटी देखने को मिलती है जॉड फिशेज में। जैसे कि Superclass Pisces में हम देखें तो यहाँ पे जॉड फिशेज पाई जाती हैं, जॉड एनिमल पाए जाते हैं। तो यही आगे चल के क्या है, आ, ये क्या कहते हैं जॉड एनिमल्स, जैसे कि आपके एम्फीबियंस हो गए, रेप्टाइल्स और बर्ड मैमल्स, इन सब में भी क्या है वैरायटी पाई जाती है, डाइवर्सिटी हमें पाई जाती है। अब देखिए फिशेस की बात हो रही है यहाँ पे, तो फिशेज आपकी मोस्टली कैसी होती हैं गाइज, कैसी होती हैं बताइए, टेरेस्ट्रियल होती हैं? हाँ नहीं, फिशेज आपकी क्या होती हैं, आपकी एक्वेटिक होती हैं। क्या होती हैं गाइज, एक्वेटिक होती हैं, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पे वो एक्वेटिक एनवायरनमेंट में मास्टर्ड हो चुकी हैं इस तरीके से कि वो आसानी से वो सर्वाइव कर सकते हैं एक्वेटिक एनवायरनमेंट में। साथ ही जो फिश है जो आके आपका एग्जिस्ट करता है न्यूमरस स्ट्रक्चरल एडाप्टेशन के साथ, है ना। और आप जानते भी होंगे कि फिश जो है एक वैरायटी ऑफ नीच और निचेस ऑफ रिवर्स में आपको मिल जाएगी, यानी अलग-अलग वैरायटी में अलग-अलग पॉन्ड, अलग-अलग छोटे-छोटे नदियाँ, बड़ी-बड़ी नदियाँ, सूखी नदियाँ, बहती हुई नदियाँ, सब जगहों पे आपको वैरायटीज ऑफ फिश एनवायरनमेंट में, रिवर में आपको ये फिशेज मिल जाएंगी आसानी से। देन फ्रेश वाटर बॉडीज में भी मिल जाती हैं और साथ ही साथ मरीन वाटर में भी मिलती है। और ये एबिसल डेप्थ यानी ओशन के फ्लोर यानी जो गहरा जो गर्त है जस्ट ओशन का, वहां भी ये पाए जाते हैं। देन यहाँ पे फिशेस जो है, जॉड फिशेस की बात कर रहे हैं हम, और जॉड फिशेस ही जस्ट रियल फिशेस होती हैं, आप सभी जानते होंगे। तो यहाँ पे इनको दो फिशेस में बांटा जाता है, जैसे कि मैंने बता दिया, कार्टिलेजिनियस जिसे हम chondricthyes कहते हैं, उसके बाद ऑस्टिक ऑस्टिक थाइज हो गई जिसे हम बोनी फिश कहते हैं, ठीक है। देन ये जो दो ग्रुप हैं ये chondricthyes और ऑस्टिक थाइज जो हैं गाइज, ये क्या है गाइज, ये जॉड फिशेस में आते हैं, ये सभी पता है। और जो एक एक्सटिंक्ट क्लास है जो जिनमें जॉज पाया जाता था, जैसे कि हम बात कर रहे हैं प्लेकोडर्मी की या प्लेकोडर्मल फिशेस की बात कर रहे हैं, जो कि यहाँ पे क्लास एकेंथोडी से बिलोंग करता है। ये जस्ट वैसे स्पीसीज की बात करी जा रही है जो कि अब एग्जिस्ट नहीं करती है, है ना। जैसे कि मैंने बताया था डंकन स्टेल, स्टेलस, ऐसी कुछ फिश का नाम है, टेरल करके है, वो क्या है एक्सटिंक्ट हो चुकी है जस्ट, है ना। तो देन यहाँ पे गाइज हम बात कर रहे हैं जस्ट प्लेकोडर्मल ही है ना, हाँ ठीक है, प्लेकोडर्म्स। तो देन गाइज फिशेज जो है जनरली आपकी यहाँ पे क्या है, hagfishes, lamprey, ये आपकी cartilaginous fishes में आपकी आती है ना। जस्ट हम बात कर रहे हैं कि इनकी एग्नेथन्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। एग्नेथन्स जो है हम एग्नेथन्स में भी यूज़ कर लेते थे, जनरली इंक्लूड कर देते थे hagfishes और लैम्प्रेस को भी, है ना, क्योंकि ये भी कार्टिलेजिनियस होती है। और bony fishes की बात करें तो ये क्या होती है, नॉन टेट्रापोड कोडेट हो गया ना, एनी नॉन क्या, क्या है, आ, क्या कहते हैं tetrapod chordate which has gills throughout the life time appendages. देखिए उनके पास क्या होता है, जस्ट हम उन टेट्रापोड की बात, नॉन टेट्रापोड की बात करें जिनके पास लिम्स नहीं पाई जाती, जो कि होल होल टाइम अपने क्या है उनके पास कार्टिलेजिनस मतलब गिल्स पाया जाता है और अपेंडेजेस पाए जाते हैं, ठीक है। uh, जैसे कि हम बात कर लें फिन्स हो गया है ना, फिशेस को हम क्या कहते हैं, पैराफाइलेटिक ग्रुप कहते हैं, ठीक है, क्योंकि उनके जो डिसेंडेंट्स हैं वो गाइज क्या हैं, आ, सारे डिसेंडेंट जो है कॉमन एंसेस्टर, क्या लिखा है, we are not all the descendants of a common ancestor, ठीक है। तो कोई भी उनके जो डिसेंडेंट्स यानी पूर्वज जो है उनके कॉमन एंसेस्टर नहीं है, है ना, कोई भी एक कॉमन एंसेस्टर उनका नहीं है, सब अलग अलग क्या है स्पीसीज से बिलोंग करते हुए डेवलप हुए, मॉडिफाई हुए हैं या फिर इवॉल्व हुए हैं, ठीक है। देन फिशेज जो होते हैं गाइज जस्ट यहाँ पे common ancestor and included the mon monophyletic, then included the tetrapods, ठीक है। तो जो आपके क्या कहते हैं मोनोफाइलेटिक हैं, यानी जिनका जो एंसेस्टर है गाइज वो एक ही है, कॉमन एंसेस्टर है, उसको हम जस्ट टेट्रापोड से बिलोंग करते हैं। यानी जब हम टेट्रापोड्स की बात करते हैं ना गाइज, यहाँ पे जैसे कि मैं बता दूं टेट्रापोड्स की जब कभी हम बात करेंगे, ये आप सभी के टेट्रापोड्स हैं, और ये टेट्रापोड का जो एक तरीके से इवोल्यूशन हुआ है गाइस, इवोल्यूशन हुआ है वो मोनोफाइलेटिक है। इवोल्यूशन जो हुआ है गाइस मोनोफाइलेटिक है, और मोनोफाइलेटिक होने का वजह ये है कि इनके जो पूर्वज हैं, एंसेस्टर हैं गाइस, क्या है गाइस, कॉमन है, कॉमन एंसेस्टर्स हैं, ठीक है। हम बात करें फिशेस का कोई भी कॉमन एंसेस्टर नहीं हो पाया जाता है, ठीक है। देन यहाँ पे रिसेंटली हमने क्या है, लगभग तैंतीस हजार जो स्पीसेज हैं किसके, फिश के, हमने जस्ट स्टडी कर रखा है, ढूंढ रखा है उन्हें। अब मेजॉरिटी ऑफ फिशेस क्या है गाइस, बोनी है, bony fishes है, यानी 970 स्पीसेज क्या है यहाँ पे शार्क के ही आपको मिल जाएंगे, रेज और क्या है चिमरियाज, क्या है चिम चिमा चिमारिया चिमायरास, ठीक है, चिमायरास है ना। और 108 स्पीसीज आपको जॉलेस फिशेस के स्पीसीज मिल जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम इस यूनिट पे हम सिर्फ जॉड फिशेस के बारे में बात करने वाले हैं, हम एग्नेथन्स के बारे में बात नहीं करने वाले हैं, हम पेट्रोमाइजोंटिडा के बारे में बात नहीं करने वाले, ना हम hagfishes के बारे में बात करने वाले हैं। देखिए बहुत सारे वर्कर्स जो हैं जो कि इस फील्ड में जस्ट डिफरेंट स्कीम्स में उनके क्लासिफिकेशन में इनमें प्रोवाइड करा है उन्होंने जस्ट नॉलेज। जैसे कि हम बात करें, no classification had been universally accepted because of the confusion due to staggering number of fishes, great diversity in their shape, size and habitat. देखिए कि, कि यहाँ पे यूनिवर्सली uh, किसी एक क्लासिफिकेशन को यहाँ पे एक्सेप्ट नहीं करा गया है। कहने का मतलब ये है कि उनके अंदर मतलब हमें दुनिया भर में अलग-अलग टाइप की फिशेस मिलती है और अलग-अलग तरीके से, मतलब ऐसा लगेगा कि वो फिश भी नहीं है, लेकिन हमें उनको फिश की कैटेगरी में रखना पड़ता है। क्यों? क्योंकि उनकी शेप, साइज और हैबिटेट में या फिर हैबिट्स में कुछ ना कुछ वेरिएशन हमें देखने को मिलती है, अलग-अलग प्रकार के फिशेस हमें देखने को मिलता है। जनरल करेक्टर्स की बात करें, कॉमन आपको मिलेंगे सारे जॉड फिशेस में, है ना, जितने भी जॉड फिशेस, ग्नैथोस्टोम फिशेस जो भी है हमारे, वो सभी में आपको क्या है कॉमन आपको देखने को मिलेगा। बात करें फिशेस जो है आपके फ्रेश वाटर, मरीन वाटर दोनों में पाए जाते हैं, ठीक है। हम फिशेस की बात करें, हम ये नहीं बात करें कि हम chondricthyes की नहीं बोल रहे हैं या फिर ऑस्टिक थाइस की नहीं बोल रहे हैं, हम, हम सिर्फ फिशेस की बात करें तो फिशेस जो है आपके, आपके एक्वेटिक एनवायरनमेंट में पाए जाते हैं, एक्वेटिक, एक्वेटिक, क्लियर है। देन गाइज ये जो है ये लीव करते हैं, जस्ट क्या है ब्रीथ भी कर सकते हैं वाटर में और मेंटेन भी कर सकते हैं आयोनिक बैलेंस, यानी उसके अंदर जो भी आयोनिक बैलेंस जो होता है फ्लूइड के अंदर, बॉडी फ्लूइड के अंदर, वो जस्ट वो वाटर के अंदर ही रह के जस्ट उसे बैलेंस भी कर लेते हैं। ऑस्मो रेगुलेशन इस प्रोसेस को कहते हैं, है ना। जस्ट क्या है पानी के अंदर ही रह के आयोनिक बैलेंस कर पाना बॉडी फ्लूइड का, है ना, अपने सराउंडिंग वाटर हैबिटेट में, इस प्रोसेस को हम ऑस्मो रेगुलेशन कहते हैं। तो इसके बारे में तो ये लास्ट टॉपिक है हमारा, लास्ट में हम इसके बारे में पढ़ेंगे। और ये ऑस्मो रेगुलेटरी प्रोसेस जो है गाइस काफी ज्यादा इंपॉर्टेंस है, इंपॉर्टेंट है कि इनके सर्वाइवल के लिए, जस्ट फिश के लिए, ठीक है। ये उस एनवायरनमेंट में अडेप्ट कर पाए खुद को, उसमें ऑस्मो रेगुलेशन का जो योगदान है, ऑस्मो रेगुलेशन, रेगुलेशन, ठीक है, इनका योगदान बहुत बड़ा है गाइज, ठीक है। देन ऑब्जेक्टिव्स एक बार देख लेते हैं। तो ऑब्जेक्टिव जो है गाइज, यहाँ पे हम क्या है डिस्क्राइब करेंगे कैरेक्टरिस्टिक फीचर जो आपका Superclass Pisces है, इसके बारे में हम जानेंगे। उसके बाद आपके जो cartilaginous fishes है और bony fishes है उनके बिटवीन हम डिफरेंस को भी जानेंगे। और उसके बाद क्या है क्लासीफाई करेंगे लिविंग स्पीसीज, जो भी लिविंग फिश है उनके स्पेसिफिक करेक्टर्स के बिटवीन, ठीक है, और उनको ऑर्डर अप करेंगे, ठीक है, जस्ट ऑर्डर में डालेंगे क्योंकि बहुत सारे ऑर्डर्स भी पढ़ने को मिलेंगे हमें इनमें। देन लास्ट प्रोसेस जो है हमारा, जस्ट इसमें क्या है, लास्ट हमारा आ, काम है कि ऑस्मो रेगुलेशन किस प्रकार से होता है फिशेज में, उसके प्रोसेस को हम समझेंगे। तो देन यहाँ पे फटाफट हम एक बार नजर डाल लेते हैं किस पे, तो यहाँ पे हमारा जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स और क्लासिफिकेशन की बात की जा रही है। यानी यहाँ पे कोई भी हो, ऑस्टिक्थीज हो या फिर chondricthyes हो, यहाँ पे हम दोनों की ही बात करेंगे, उनके क्लासिफिकेशन की बात करेंगे, क्योंकि यहाँ पे जनरली हम क्या किसकी बात करें, हम फिशेस की बात कर रहे हैं। कौन से फिशेस की बात कर रहे हैं, तो जॉड फिशेस की बात करें, जिनके पास जॉज पाए जाते हैं। देन यहाँ पे देखिए फिशेस जो है नॉर्मली आपको यहाँ, यहाँ पे एक पिक्चर बना देता हूँ जस्ट मैं आपको दिखाने के लिए, बताने के लिए कि फिशेस नॉर्मली कैसे होते हैं, तो आप तो जानते ही होंगे। देखिए मेरी इतनी अच्छी कोई ड्राइंग है नहीं, बट मैं फिर भी बना के बता देता हूँ, ठीक है। कुछ इस तरीके के फिशेस होते हैं, ठीक है, जस्ट यहाँ पे कुछ इस तरीके से, कुछ इस तरीके से ही होते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आईज होता है, यहाँ पे कुछ स्केल्स होते हैं, डर्मल स्केल होते हैं जो कि आपके प्लेकोडर्मल हो सकते हैं, रोम्बॉइड हो सकते हैं, टेनॉइड हो सकते हैं, साइक्लॉइड हो सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं, ठीक है। इसके बारे में इतना नहीं जानेंगे। यहाँ पे गिल स्लिट्स हो सकता है या फिर किसी के पास ये ढके हुए गिल स्लिट्स मिल सकते हैं, यानी ओपरकुलम इनके अंदर प्रेजेंट मिल सकता है, ठीक है। इसके बारे में भी हम समझेंगे। ये इनका कॉडल फिन हो गया, ठीक है। तो फिश जो होता है आपका गाइस, यहाँ पे क्या होता है, gill bearing non tetrapod aquatic animals को कहते हैं। अब देखिए यहाँ पे नाम जो दिया गया है काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग दिया गया है, यानी जिनके पास क्या पाया जाता हो गाइस, गिल प्रेजेंट, यानी यहाँ पे गिल क्या हो गाइस, प्रेजेंट होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे इनकी हाजिरी लगा लेते हैं फटाफट इनके कैरेक्टरिस्टिक्स की। इसी प्रकार से ये नॉन टेट्रापोड होने चाहिए, क्या होने चाहिए गाइस, नॉन टेट्रापोड होने चाहिए। कहने का मतलब है इनके पास लिम्स नहीं होने चाहिए, हाथ पैर है ना, ये क्या होने चाहिए गाइस, नॉन टेट्रापोड होने चाहिए, प्रेजेंट होने चाहिए, यानी टेट्रापोड में एब्सेंट होना चाहिए, लिम्स एब्सेंट होने चाहिए इनमें। साथ ही ये एक्वेटिक एनिमल है तो इनके पास ये भी खूबी है, ठीक है, तो ये एक्वेटिक खूबी जो है ये प्रेजेंट होना चाहिए। तो देन अगर ये तीन फीचर अगर किसी एनिमल में पाए जा रहे हैं, गिल है, नॉन टेट्रापोड है, एक्वेटिक है, और भी लगा ले दो चार, जैसे कि वर्टिब्रल कॉलम हो गया और पियर्ड अपेंडेजेस, यानी ये जो है, ये जो बॉडी है, ये पूरा का पूरा बॉडी और बॉडी से जो निकला हुआ हिस्सा है गाइस, इस प्रकार से, ये इस प्रकार से इनका क्या है, बॉडी से निकला हुआ हिस्सा है, इसको हम कहेंगे अपेंडेजेस कहेंगे, अपेंडेजेस, ठीक है। अब देखिए कुछ फीचर इसमें आपको देखने को ये मिल रहा है कि हम जब बात कर रहे थे ग्नैथोस्टोमेटा नहीं, एग्नेथा की बात कर रहे थे, यानी लैम्प्रेज की बात कर रहे थे गाइज, तो लैम्प्रेज में यहाँ पे मैं lamprey का भी एग्जांपल ले लेता हूँ साथ साथ। लैम्प्रेज में हमें गाइज पेयर्ड, पेयर्ड क्या है, हम बात कर रहे हैं अपेंडेजेस की बात कर रहे हैं, अपेंडेजेस की बात कर रहे हैं, वो क्या गाइज एब्सेंट था, नहीं था, इनमें प्रेजेंट नहीं था। लेकिन हम बात कर रहे हैं जॉज फिशेस की बात कर रहे हैं, जॉड फिशेस की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे गाइज हमें पेयर्ड अपेंडेजेस देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। ये तो यहाँ पे हमने जस्ट इसके पेल्विक फिन की बात करी है, बट पेल्विक फिन के अलावा भी इनमें क्या होता है गाइज, पेल्विक कह रहा हूँ, डोर्सल फिन कह रहा हूँ, है ना, डोर्सल फिन है ये, ये डोर्सल फिन पेयर्ड नहीं होता, बट यहाँ पे पेयर्ड फिन पाए जाते हैं, ठीक है, इनको मत मान लेना जस्ट, ठीक है, पेयर्ड फिन उनमें होना चाहिए। और क्या है, आ, जो आपके अपेंडेजेस हो या फिर फिन फॉर्म करते हो, नॉर्मली हम बात करें dorsal fin, anal fin, pelvic fin, है ना, इस टाइप के फिन जो है गाइज पाए जाने चाहिए। तो वैसे स्पीसीज को हम फिश कह सकते हैं, ठीक है। मछली जल की रानी है, जीवन इसका पानी है, ठीक है। और इसका मुंह जो है दो तरीके से हो सकता है, या तो लेटरल, लेटरली कह रहा हूँ, जस्ट सामने की तरफ भी हो सकता है, या फिर इसका जो फिश है, फिश का जो मुंह है ये गाइज वेंट्रली भी प्रेजेंट हो सकता है। देन वो अलग-अलग स्पीसीज पे डिपेंड करता है, जैसे कि chondricthyes की जो मुंह होता है, माउथ होता है गाइज, वो उसके वेंट्रल पार्ट में होता है, ठीक है। बाकी हम बात करें bony fishes तो इसका जस्ट क्या होता है, एकदम सामने की ओर होता है मुंह, ठीक है। तो देन बॉडी कैसा होता है गाइज इसका, इसका बॉडी कैसा होता है, तो स्ट्रीमलाइंड बॉडी होता है, ठीक है। अब स्ट्रीमलाइन कहने का मतलब क्या है, ये लेटरली कैसे होते हैं गाइज, लेटरली, लेटरली, लेटरली ये गाइज होते हैं कंप्रेस्ड होते हैं, एक तरीके से हम कह सकते हैं कंप्रेस्ड। अब देखिए स्ट्रीमलाइन बॉडी कहने का मतलब ये है कि इनमें जो वाटर का जो फ्रिक्शन होता है गाइस, यानी ये जो वाटर जिस डायरेक्शन में अगर ये अगेंस्ट वाटर चलते हैं या फिर अगेंस्ट फ्लो चलते हैं वाटर के, जिसे हम कहते हैं डाउन, डाउन स्ट्रीम और अपस्ट्रीम, हाँ तो गाइस अगर ये अपस्ट्रीम अगर वाटर में ट्रेवल कर रहे होते हैं गाइस, तो इनमें काफ़ी ज़्यादा इनको रेजिस्टेंस फेस करना होता है, वाटर से रेजिस्टेंस फेस करना होता है, जिसके कारण इनको हो सकता है कि इनको तैरने में दिक्कत आए। बट इनके, इनका बॉडी का जो शेप है इस टाइप का है, इनका बॉडी का जो शेप है जस्ट स्ट्रीमलाइन होने के कारण ये बॉडी मतलब फिशेस जो है आसानी से पानी में तैर पाती हैं, ठीक है। और यहाँ पे क्या होता है कि पानी आपका होता है एयर से 800 गुना डेंसर होता है, काफ़ी ज़्यादा विस्कस कह लें या फिर डेंसर कह सकते हैं, डेंस होता है वाटर गाइस, गाढ़ा होता है। जस्ट एयर में तो हम फिर भी ट्रैवल कर लेंगे, बट वाटर में ट्रैवल करना, तेजी के साथ मूवमेंट करना, उसके लिए बॉडी कैसी होनी चाहिए गाइस, स्ट्रीमलाइन बॉडी होनी चाहिए। अब ये देखिए एक और करेक्टर आ गया, ठीक है, स्ट्रीमलाइन बॉडी जो है इनमें प्रेजेंट होना चाहिए, स्ट्रीमलाइंड बॉडी, ओके।
देन गाइज अब हम बात करेंगे यहाँ पे क्या है, दो सेट आपको पेयर्ड फिन्स के मिल जाएंगे और दो सेट आपको क्या है, अ, टू डोर्सल फिन मिल जाएगा और एक टेल आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके का, अ, एक इस तरीके का डोर्सल और एक इस तरीके का डोर्सल, इस तरीके से दो डोर्सल मिनिमम मिल ही जाएगा, ठीक है। हो सकता है किसी में एक ही हो आपका डोर्सल फिन, है ना, बहुत से स्पीसीज में एक ही होते हैं। देन इसी प्रकार से पेयर्ड फिन्स, जैसे कि हम बात कर लें इसके पेक्टोरल फिन्स की बात कर लें, यहाँ पे जो प्रेजेंट होता है उन फिशेस की, अ, पेक्टोरल हो गया गाइस, पेल्विक हो गया, है ना, या फिर एनल फिन्स हो गया, इनमें कुछ वैसे फिन्स है जो कि आपके पेड़ में पाए जाते हैं। देन कॉडल फिन जो होता है बिल्कुल सिंगल कॉडल कह लें या फिर टेल फिन कह लें, इसको टेल फिन भी कहते हैं और क्या कहते हैं गाइस, कॉडल भी कह देते हैं, कॉडल भी कह देते हैं। तो ये दोनों जो फिन है गाइस जस्ट एक ही है, सिमिलर, सिमिलर एक ही फिन है, तो ये जो है आपका से-, एक ही पाया जाता है। देन पेक्टोरल फिन जो है यहाँ पे गाइस, यहाँ पे पेयर्ड बताए जा रहे हैं, अपेंडेजेस पेयर्ड है, ये पेक्टोरल ये वाला जो साइड का होता है, अ, जस्ट नॉट रिस्पॉन्डिंग क्यों हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे पेक्टोरल जो है ये पेयर्ड होते हैं। देन इसको हम डीपली पढ़ेंगे। देन उसके बाद हेड और क्या है गाइस, पेयर्ड पेल्विक फिन्स जो है, अ, लोकेटेड वेंट्रली और पोस्टरली, वेंट्रली और पोस्टरली दोनों जगह ये मौजूद होता है। यहाँ पे हम इसको बंद कर देते हैं जिसके कारण ये स्लो हो रहा होगा शायद कंप्यूटर। अ, खैर यहाँ पे फटाफट, हाँ चलिए। फिशेज जो है गाइज एक्टोथर्मिक होते हैं गाइज, एक होता है एंडोथर्मिक और एक होता है गाइज एक्टोथर्मिक, ठीक है। तो यानी फिशेज जो है गाइज एक्टोथर्मिक कहने का मतलब है कि ये कोल्ड ब्लडेड होते हैं, कोल्ड, अ, कोल्ड ब्लडेड होते हैं, ब्लडेड, ब्लडेड होते हैं, ठीक है। यानी ये एनवायरनमेंट के जो टेम्परेचर से खुद के टेम्परेचर को ये टाइम टू टाइम चेंज करते रहते हैं और उससे कम मतलब बॉडी के टेम्परेचर को रखने की कोशिश करते हैं। इसको हम कहते हैं, एक और वर्ड देते हैं एक्टोथर्मिक के जगह, एक्टोथर्मिक के जगह हम एक और वर्ड देते हैं जिसको हम जस्ट कहते हैं पोइकिलोथर्मिक, ठीक है, पोइकिलोथर्मिक भी हम कहते हैं, ठीक है। यानी ये पाइ-, पोइकिलोथर्मिक भी होता है। और यहाँ पे क्या है, ये गिल्स का यूज करते हैं ब्रीथिंग ऑर्गन की तरह, और जो ऑ-, ऑक्सीजन का जो ऑब्टेन करते हैं, यानी ऑक्सीजन कहाँ से ऑब्टेन करते हैं, तो नॉर्मली इनके पास गिल्स प्रेजेंट होता है रेस्पिरेशन के लिए, और रेस्पिरेशन के लिए कोई अलग से ऐसा थोड़ी ना है कि इनके पास मुंह पे ऑक्सीजन मास्क लगा दिया जाता है या फिर बार बार ये ऊपर की ओर आते हैं और लेते हैं, या फिर वाटर के ही अंदर क्या होता है गाइस, डिजॉल्व, ये क्या कहते हैं एस टू ओ जो है, एस टू ओ को जस्ट ये जस्ट तोड़ के हाइड्रोजन और गाइस ऑक्सीजन में गाइस तोड़ के जस्ट ये ऑक्सीजन को कैरी कर, देखिए वाटर को तो वैसे भी कोई भी एनिमल तोड़ नहीं सकता गाइस, मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे वाटर में आपके डिजॉल्व ऑक्सीजन होते हैं गाइस, क्या होते हैं गाइस, डिजॉल्व ऑक्सीजन होते हैं, मतलब वाटर के अंदर पहले से ही प्रेजेंट जो ऑक्सीजन होते हैं उन्हीं डिजॉल्व ऑक्सीजन को वो गिल्स के थ्रू कैरी करते हैं, वाटर के साथ अपने अंदर लेते हैं। और जैसे ही गिल्स के पास जब इनका जो क्या कहते हैं ऑक्सीजनेटेड वाटर जाता है गाइज, तो यहाँ पे क्या होता है, रिच वाटर जो है, ऑक्सीजन रिच वाटर जो जाता है माउथ के पास गाइज, तो यहाँ पे गिल्स के सरफेस से होते हुए पास होते हुए जाता है। मान लीजिए कि ये गिल्स है गाइज, तो यहाँ से गिल्स के सरफेस पे जस्ट वाटर टकराता हुआ जाएगा। और गिल्स के सरफेस पे क्या प्रेजेंट होता है गाइज, तो यहाँ पे ब्लड कैपिलरीज प्रेजेंट होती हैं। और ब्लड कैपिलरीज डायरेक्टली जब यहाँ पे आपके गिल्स से अटैच होती है तो यहाँ पे जो आपका ऑक्सीजन एब्जॉर्ब होता है वो डायरेक्ट ब्लड में जाके डिजोल्व हो जाता है, जिसके कारण बॉडी के अंदर जो गैस एक्सचेंज जो है वो हो पाता है, एफिशिएंट तरीके से गिल्स में हो पाता है, ठीक है। और बात करें जब यहाँ पे ये जो ऑक्सीजन जब ये लेता है, कौन ये गाइस, ये फिश जो है ऑक्सीजन लेता है, देन यहाँ पे छोड़ता कितना ऑक्सीजन है, तो ये वन फिफ्थ जो ऑक्सीजन है गाइस, वन फिफ्थ ऑक्सीजन बाहर छोड़ता है, यानी पूरा ऑक्सीजन लेता है और उसका पांचवा हिस्सा क्या है गाइस, जस्ट ये बाहर एक्सक्रीट कर देता है, ठीक है। तो मतलब जो यूज करके और बाकी वन फिफ्थ ऑक्सीजन को बाहर छोड़ देता है, साथ में जो भी कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह जो है वो छोड़ देता है, ठीक है। देन स्किन जो होता है गाइस, जस्ट हम बात करें फिश की, तो यूजुअली कवर्ड होता है स्केल्स के थ्रू, जो कि डर्मल डेरिवेटिव्स होती है। इसके बारे में मैंने बता दिया कौन कौन से स्केल होते हैं, प्लेकॉइड, साइक्लॉइड, टेनॉइड और जो भी रोम्बॉइड वगैरह, गैनॉइड जो भी कहते हैं हम, जो भी नहीं कहेंगे, जस्ट जो नाम है उनका। तो ये डर्मल डेरिवेटिव्स होते हैं, स्केल्स प्रेजेंट होते हैं इनके अंदर। बहुत सी फिशेस जो होती है गाइस कार्निवोरस होती हैं और कुछ स्पीसीज होती हैं हार्बीवोरस, यानी हार्बीवोरस स्पीसीज भी पाई जाती है, जो कि जस्ट एल्गी वगैरह और या फिर समुद्री पौधे होते हैं, जस्ट एक्वाटिक प्लांट्स होते हैं, उन पे भी ज़्यादा डिपेंडेंट आपको मिल जाएंगे फिशेस। देन बात करें इनका जो रिप्रोडक्शन ऑर्गन होता है या फिर बात करें रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, तो ये गाइस सबसे पहले हम बात कर लें, ये बाइसेक्सुअल मोनो डायोसियस मोनोसियस होते हैं, मोनोसियस नहीं डायोसियस होते हैं, क्या कह रहा हूं मैं, डायोसियस होते हैं गाइज। इनका जो सेक्स ऑर्गन होता है गाइज सेपरेट होता है, ठीक है, क्या होता है गाइज, सेपरेट होता है सेक्स ऑर्गन, ठीक है। तो सेक्सेस आर गाइज सेपरेट है इनका, यानी ओवेरीज और टेस्टिस क्या है पेयर्ड में पाई जाती है, यानी दो ओवेरीज फीमेल में एंड दो टेस्टिस मेल में पाए जाते हैं। देन बात करें may also be a range of secondary organ, ठीक है, और यहाँ पे इनके सेकेंडरी ऑर्गन्स भी पाए जाते हैं जो कि इनके रिप्रोडक्टिव फिटनेस को इंक्रीज करने का काम करते हैं, ठीक है। तो ये भी चीज़ इनमें खूबियां आपको मिल जाती हैं फिशेज में। फिशेज जो है टिपिकली इनका जो ब्रेन होता है गाइस बहुत छोटा होता है। देखिए छोटा दिमाग, छोटा दिमाग हम बोलते रहते हैं ना, जस्ट हमारे पीछे होता है सेरेब्रम जो कहते हैं हम। तो उसके अलावा भी यहाँ पे क्या है, फिशेज में भी बहुत छोटा दिमाग होता है रिलेटिवली अगर हम इनकी बॉडी साइज से इनकी तुलना करें इसके दिमाग की, यानी फिश इतना बड़ा और दिमाग जस्ट मटर के दाने के बराबर, तो कुछ इस तरीके का इनमें आपको ब्रेन मिल जाता है। साथ ही वर्टिब्रेट्स, जो अदर वर्टिब्रेट्स की बात कर लें उन, उनके मुकाबले भी इनमें छोटा मिल जाता है।
देन यहाँ पे आपको वेल डेवलप्ड सेंस ऑर्गन्स देखने को मिलते हैं, यानी फिशेस के पास क्या है गाइस, सेंसिटिव रिसेप्टर्स पाए जाते हैं, जैसे कि लेटरल लाइन सिस्टम जिन्हें हम कहते हैं, जो कि डिटेक्ट कर लेता है gentle current of and vibration, यानी वाटर में किस तरीके का वाइब्रेशन, किस तरीके का करंट फ्लो हो रहा है, या फिर कौन सी फिशेस, फिश जो है आगे से आ रही है, जस्ट उनको लेटरल लाइन सिस्टम जो है जस्ट ये डिटेक्ट कर लेता है वाटर करंट को, और इस वाइब्रेशन को महसूस करके वो बॉडी को इधर से उधर मूव कर लेते हैं, जिससे कि फिशेज आपस में टकरा नहीं पा, मतलब टकराती नहीं है, ठीक है। तो सेंसेस मोशन को सेंस कर सकते हैं, जो भी उसके आसपास फिशेज आ रहा है, प्रे आ रहा है या फिर प्रेडेटर आ रहा है, उन सभी को सेंस कर पाते हैं जस्ट उनके पास जो लेटरल लाइन सिस्टम पाया जाता है, ठीक है। तो ये एक स्पेशलाइज्ड कह सकते हैं सेंसरी ऑर्गन है इनका, स्पेशलाइज्ड सेंसरी ऑर्गन है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ स्पेशलाइज्ड सेंसरी ऑर्गन, ठीक है, जिन्हें हम लेटरल लाइन सिस्टम भी कहते हैं। अब ये देखिए, इस, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आपके असाइनमेंट में आया था, तो असाइनमेंट में जस्ट मैंने आंसर आपको प्रोवाइड करा ही दिया था। खैर, कॉमन कार्प, यहाँ पे एक जो फिश है ये bony fishes है, आप देख सकते हैं यहाँ पे इनका जो गिल है, गिल के ऊपर एक कवर पाया जाता है जिसे हम गिल कवर कहते हैं। गिल कवर जो है गाइस, ये गिल कवर है जिसको हम ओपरकुलम कहते हैं। क्या है गाइस? ढक्कन। ओपरकुलम का मतलब क्या होता है? ढ से ढक्कन, ठीक है गाइस। तो ये गाइस क्या है गाइस? ढक्कन है, ठीक है। और ये क्या है? गिल्स को ढके ढक के रखता है, ठीक है। तो इसको हम गिल कवर भी कह देते हैं कभी-कभी। साथ ही इन पे नॉस्ट्रिल पाया जाता है इस तरीके से नॉस्ट्रिल, बट नॉस्ट्रिल का काम जस्ट सांस लेने वाला नहीं है, जस्ट इनका ये दूसरे ही टाइप का है। देन इसके ऊपर जो डोर्सल साइड पे जो फिन पाया जाता है, ये तो हमारा bony fishes है, तो काफ़ी बड़ा इसमें हमको क्या है फिन देखने को मिल रहा है, लंबा मतलब लेंदी फिन मिल रहा है देखने को, तो ये आपका डोर्सल फिन कहलाता है। साथ ही हम बात करें इसके पूंछ की, तो पूंछ इसका जो है कॉडल फिन या फिर हम क्या कहते हैं टेल फिन भी कह देते हैं, यानी ये पूंछ है इसका। जस्ट इसके पूंछ के पास यहाँ पे जस्ट यहाँ एनस प्रेजेंट होता है, और इस एनस के पास इनका एक फिन जो मौजूद होता है जिसको हम क्या कहते हैं गाइस, एनल फिन कहते हैं। इसी तरीके से इसके पेल्विक साइड, ये वेंट्रल साइड में एक फिन मौजूद होता है जिसको हम क्या कहते हैं गाइस, पेल्विक फिन कहते हैं, ठीक है। तो ये कुछ फीचर हो गए। अब देखिए ये जो डोर्सल फिन होता है ना, काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है जस्ट इसके बैलेंस को रेगुलेट करने के लिए, बैलेंस बनाने के लिए, बैलेंस रेगुलेशन के लिए, ठीक है। जल्दी आजा भाई, बैलेंस रेगुलेशन हो गया। साथ ही साथ गाइस ये भी होता है ना कि आ, जो आपका फिश है जो उल्टा ना हो जाए उसको हम क्या कहते हैं, जस्ट बैलेंस रेगुलेशन को हम आ, क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, चलिए आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे, ठीक है। अभी मेरे को याद नहीं आ रहा। देन यहाँ पे पेक्टोरल फिन इसके मिल जाएगा, जस्ट ओपरकुलम के पास इनका एक दो फिन होगा, दोनों बोथ साइड प्रेजेंट हो गए। पेल्विक फिन भी आपका पेड़ में होगा, इस तरीके से आपका उस साइड भी प्रेजेंट होगा। तो कुछ इस तरीके से इसका स्ट्रक्चर हमें देखने को मिल जाता है, ठीक है। देन यहाँ पे हम बात कर लें फॉसिल फिशेस की, तो फॉसिल फिशेस जो हैं जिसके बारे में मैंने अभी बताया भी था, जो प्लैकोडर्म्स जिन्हें हम कहते हैं, जो कि आपके सिलूरियन पीरियड से इनका एक्सटिंक्शन है, इनका फॉसिल रिकॉर्ड रिकॉर्ड हमें सिलूरियन पीरियड से मिल जाता है। और यहाँ पे क्या है, ये कहाँ लाई करते हैं, यानी ये इनका जो स्ट्रक्चर होता है ये एग्नेथन्स और ग्नेथोस्टोमेटन्स, यानी जॉड फिशेज, जॉलेस फिशेज और जॉड फिशेज के गाइस बिटवीन लाई करता है। इन दोनों के बिटवीन ये क्या है आपको ये आ, कौन सा फिश मिलता है, जस्ट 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 क्या है गाइस, प्लेकोडम, ठीक है, प्लेकोडम, ठीक है। इनमें इस टाइप का स्केल नहीं पाया जाता, जस्ट बोनी कवर पाया जाता है, बोनी कवर पाया जाता है, बोनी कवर पाया जाता है। ये भी हम बोलते हैं इसका डर्मल ही डेरिवेटिव है शायद, ठीक है। देन ये क्या है, एक्सटिंक्ट हो चुका है। और कब एक्सटिंक्ट हुआ तो कार्बनिफेरस पीरियड जो था जस्ट पैलेजोइक एरा में ही, जस्ट इसमें क्या है, जस्ट ये आ, अपने डिसेंडेंट से लीव हो गया जस्ट, है ना, मतलब ये खत्म हो गया है ना, एक्सटिंक्ट हो गया है ना। और इनका कोई भी डिसेंडेंट या फिर कोई भी ऐसा पूर्वज जो कि इवोल्यूशन के बाद उनका जो बचा हो नहीं बचा है, ठीक है, कोई भी नहीं बचा है। देन अनदर फिश है जो कि हम क्या है बिलोंग करता है किससे, chondricthyes से, यानी जो cartilaginous fishes हैं जो कि आज के समय में प्रेजेंट है, कार्टी cartilaginous cartilaginous, ठीक है, फिशेस जो है गाइस वो chondricthyes हो गए। अब बात करें इनके पास हैवी डर्मल प्लेट्स पाए जाते हैं। शार्क की बात करते हैं ना गाइस, शार्क शार्क फिशेस के बारे में सुना होगा, और इस तरीके का इन पे डर्मल स्केल पाया जाता है जिसको हम कहते हैं प्लेकॉइड स्केल कहते हैं। क्या गाइस कहते हैं, प्लेकॉइड स्केल। और प्लेकॉइड स्केल जो है गाइस काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। जस्ट किस तरीके का स्ट्रॉन्ग, तो जैसा कि आपने अपना तीथ देखा होगा, तीथ, तीथ के ऊपर कौन-कौन से लेयर होते हैं, तो ऊपर में आपका एनामल होता है, नहीं हाँ एनामल, हाँ एनामल होता है, और डेंटाइन जो होता है जो भी है, तो कुछ इस प्रकार का इनका स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। इनेमल जस्ट क्या होता है गाइस, डेंटल और इनेमल का जस्ट बना होता है, काफी ज्यादा स्ट्रांग होता है, जस्ट जैसा आपका तीत होता है गाइस बिल्कुल ही वैसा ही आपको प्लेकॉइड स्केल आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, काफी ज्यादा स्ट्रांग होता है। और इसी से इनके क्या होते हैं, जो शार्क के तीथ वगैरह जो ड्राइव होते हैं माउथ पे, है ना, माउथ के अंदर जो भी उनके तीथ वगैरह जो डराइव होते हैं जस्ट उनके प्लेकॉइड प्लेकॉइडल जस्ट डेरिवेटिव होते हैं, ठीक है, प्लेकॉइड स्केल के ही डेरिवेटिव डेरिवेटिव्स पाए जाते हैं। देन बात करें अर्ली जॉड फिशेस जैसे कि कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन की बात करें तो यहाँ पे क्या है, इनका काफ़ी ज़्यादा एक्टिव होता है, जस्ट जो प्रेडेटर्स होते हैं ना सीज में, तो काफ़ी ज़्यादा इनका ये सभी आपके एक्टिव प्रेडेटर्स जो शिकारी होते हैं, तो उनका जो बॉडी होता है एंडोस्केलेटन जो होता है गाइस कार्टिलेजिन कार्टिलेजिनियस होता है, कार्टिलेज का बना होता है, यानी chondricthyes जो होते हैं, जो भी आपके सभी प्रेडेटर्स मोस्टली आपके chondricthyes से बिलोंग करते हैं। और ये जो सर्वाइव करते हैं ऑलमोस्ट क्या है, अनचेंजेस ओवर द एजेस, मतलब जितने भी एजेस अभी चेंजेस हुए हैं, यानी मतलब जितने भी एराज से हम बात करें वो तब से मतलब सर्वाइव अभी करते हुए आए हैं। बात करें दो ग्रुप और है ग्नेथोस्टोम्स में, जैसे कि एकेंथोडी है, ये एकेंथोडी क्या है, ये bony fish है जो कि एबेंडेंट थे, यानी काफ़ी ज़्यादा पाए जाते थे जस्ट क्या है डेवोनियन पीरियड में। एंड ये जो bony fishes है गाइस, ये डाइवर्सिफाइड जो है आपको मिलेगा सर्वाइवल टिल अभी तक, मतलब इनका डाइवर्सिफाइड डाइवर्सिफिकेशन आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा इस बोनी फिश का, ठीक है। ये जो फिश है इसको फर्दर ये जो मतलब कौन सी क्लास से बिलोंग करता है तो एकेंथोडी से करता है। और ये क्या है, ये भी क्या है एकेंथोडी जो है क्लास ये जस्ट एक्सटिंक्ट हो चुका है परमेनियम पीरियड में ही, ये क्या है इनके फॉसल्स वगैरह ही पाए जाते हैं, ठीक है। तो मैंने क्या बोल दिया था, जस्ट मैंने क्या बोल दिया था, हाँ ये आपके जो ग्नाथोस्टोम, क्योंकि इनके पास क्या है जॉ जॉड माउथ पाया जाता था ना, आ, क्योंकि ये एक्सटिंक्ट स्पीसीज है, है ना, bony fishes होता था ये, तो ये आपके अभी एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, डेवोनियन एरा में काफ़ी ज़्यादा मात्रा में ये पाए जाते थे। देन इसके बाद यहाँ पे हमने जस्ट कुछ आउटलाइन किए गए हैं, यानी देखिए हमने नॉर्मली क्या है, अभी हम बात करा ऑस्टिकथीज या फिर chondricthyes के बारे में बात करा कि जस्ट हम दो ही क्लास में हम डिवाइड करते हैं पाइसिस को, ठीक है। नॉर्मली हम ये जो पाइसिस सुपर क्लास है उसको हम नॉर्मली दो क्लासेस में डिवाइड करते हैं, ऑस्टिकथीज या फिर आपके कौन से कौन से कौन से chondricthyes में, ठीक है। तो लेकिन एक नेल्सन नाम के साइंटिस्ट थे, क्योंकि अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग तरीके से अपने क्लासिफिकेशन को बताया है, तो नेल्सन ने कुछ इस प्रकार से यहाँ पे जो डिफरेंट साइंटिस्ट जो है 2006 में उन्होंने एक आ, क्या कहते हैं अदर बुक्स में आप देखेंगे तो वेरिएशन आपको मिल जाएगा क्लासिफिकेशन का, यानी यहाँ पे IGNOU की जो बुक है यहाँ पे आपको इस तरीके की देखने को मिल रही है, लेकिन अलग बुक में थोड़ा सा हो सकता है क्लासिफिकेशन में डिफरेंस हो। तो नेल्सन ने कुछ इस तरीके से करा, उन्होंने बताया कि भैया फाइलम कोडेटा है और जो ग्रुप वर्टिब्रेटा जो है उससे बिलोंग करने वाला जो सुपर क्लास ग्नाथोस्टोमेटा है, जिनके पास क्या पाए जाते हैं, जॉज पाए जाते हैं और क्या है पियर्ड अपेंडेजेस प्रेजेंट हो, ठीक है। ऐसे अपेंडेजेस जो कि क्या है उनके सेकेंडली यानी सम ग्रुप में मतलब पाए जाते हैं, जैसे कि three pairs of semi circular canals, notochord part partially और completed replace by centrum vertebra, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है आपको इन स्पीसीज में नोटोकॉर्ड जो है या तो पार्शियली या फिर कंप्लीटली रिप्लेस हो जाता है सेंट्रम से या फिर वर्टिब्रा से, ठीक है। वर्टिब्रा जो बैकबोन होता है उससे रिप्लेस कर दिया जाता है जस्ट ग्नैथोस्टोमेंस में, या फिर वर्टिब्रल कॉलम भी कह देते हैं ना बैकबोन। तो ऐसा चीज हमें क्या है ग्नैथोस्टोमेटा में देखने को मिल जाता है। ग्नैथोस्टोमेटा की बात करेंगे तो दो दिमाग में आपको ख्याल आ जाने चाहिए दो बातों का। सबसे पहला कि ये पाइसेस भी आपके ग्नैथोस्टोमेटा में गिने जाते हैं, यानी जो फिशेज होते हैं आपके, और उसके बाद जो आपके टेट्रापोड्स होते हैं जिनके पास फोर लिम्स पाए जाते हैं वो भी आपके ग्नैथोस्टोमेटा में आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं जस्ट प्लेकोडर्मी की, क्लास प्लेकोडर्मी जो कि नेल्सन ने इन्हें डिराइव करा था। तो ये कैसे स्पीसीज होते थे, ये एक्सटिंक्ट हो चुके हैं और इन्हें आर्मर्ड फिशेस कहा जाता है। क्या कहा जाता है guys, armoured fishes, jawed fishes होते हैं, आर्मर्ड फिशेस होते हैं। और ये प्रिमिटिव जॉड फिशेस, इनका जो तीत होता था गाइज ये क्या होता था, जस्ट फ्यूज होता था इनके जॉज के साथ, ठीक है। जैसे मैंने डंकलियोस्टस टनल के बारे में बताया है, तो इनके जो तीत होते थे गाइज जस्ट इसके फिक्स होते थे इसके माउथ में, है ना। और ये मतलब काफ़ी बड़ा प्रेडेटर होता था उस समय के, मतलब शार्क जो आपका पाया जाता है नॉर्मली उससे भी बड़े साइज के ये पाए जाते थे, है ना। और ये क्या है, जस्ट कंसीडर किया जाता है इनको बेसल टू ऑल ग्नैथोस्टोम्स, यानी जितने भी आपके ग्नैथोस्टोम्स हैं जस्ट इनके जस्ट पूर्वज ही रहे होंगे, है ना, जस्ट इसके नीचे आ, सारे आते हैं आपके जितने भी आपके जॉज वाले एनिमल पाए जाते हैं, ठीक है। देन सेकंड क्लास उन्होंने chondricthyes, ठीक है, पहला इन्होंने एक्सटिंक्ट क्लास के बारे में बताया, ठीक है, तो इसका हमारे अभी कोई लेना देना है नहीं। जस्ट देन बात करें क्लास chondricthyes की, तो ये वैसे स्पीसीज जिनके कार्टिलेज, जिसके स्केलेटन जो है एंडोस्केलेटन क्या है गाइस, कार्टिलेजिनियस हो, तीत जो गाइस क्या हो, नॉट फ्यूज्ड, यानी फ्यूज्ड ना हो, है ना, उनके जॉज, जॉज में जस्ट फ्यूज ना हो। साथ ही क्या है, इनके पास स्विम ब्लैडर प्रेजेंट हो, क्या नहीं सॉरी स्विम ब्लैडर ना हो, chondricthyes में स्विम ब्लैडर नहीं होते, सॉरी वो होते हैं इसमें ऑस्टियोक्थाइज में होते हैं, ठीक है। तो देन इंटेस्टाइन और क्या है, स्पायरल वेल्व इनके अंदर प्रेजेंट हो, क्लैस्पर इनमें प्रेजेंट हो, और ये क्लैस्पर जो है गाइस सेक्सुअली, यहाँ पे देखिए एक, एक चीज और मैं बता दूंगा आपको, सेक्सुअली डायमॉर्फ डायमॉर्फिज्म डायमॉर्फिज्म को प्रमोट करता है, ठीक है, सेक्सुअली डायमॉर्फिज्म बताता है, यानी हम क्या है जस्ट उसमें क्लैस्पर प्रेजेंट होगा तो वो हमारा मेल कहलाएगा, ठीक है। अगर उसमें क्लैस्पर प्रेजेंट नहीं होता किसी chondricthyes फिशेज में तो वो आपका फीमेल कहलाएगा। तो ये सेक्सुअली डायमॉर्फिज्म का एक अच्छा खासा उदाहरण है यहाँ पे, है ना, जस्ट सेक्सुअली हम उसको जस्ट इंडिकेट कर सकते हैं उसके क्लैस्पर के बेसिस पे। देन इनमें दो क्लासेस को इसमें जस्ट बताया गया कि यहाँ पे आपका सब क्लास जो है आपका, यानी क्लास chondricthyes में ही सब क्लास आपका इलास्मोब्रांची, जिसमें कि प्लेकोइड स्केल वाले डेरिवेटिव्स प्रेजेंट हो, है ना। और क्या है, ये इनके पास जो गिल्स है गाइस, सेवन गिल्स आर्चेस मिल जाएंगे। देखो इनमें गिल्स कैसे मिलेंगे, ये जैसे कि मैं जस्ट फिश बना रहा हूँ, ये ये आपका chondricthyes है, और यहाँ पे जो इस तरीके से गिल के आर्चेस मिलेंगे, ठीक है, इस तरीके के गिल आर्चेस आपको प्रेजेंट मिलेंगे, ठीक है। ऐसे अगर हम बात करें lamprey की तो इसमें गोल गोल से मिलते थे, hagfishes में गोल गोल से, तो वैसा गिल्स नहीं, यहाँ पे आर्चेस मिलेंगे आपको। साथ ही यहाँ पे सेपरेट क्लेफ्ट और आइदर साइड में आपको क्या है अलोंग फ्राइनिक्स मिलेगा, और अपर जो क्या है आपका क्रेनियम के साथ फ्यूज नहीं होता है, यानी हमारे जो अपर जोज होते हैं नॉर्मली मैमल्स में तो उनका तो फ्यूज होता है शायद, है ना। देन बात करें इनका जो है, जिससे इनके अपर जोज क्या होते हैं गाइस, फिक्स्ड नहीं होते, फ्यूज नहीं होते क्रेनियम से, है ना। और ये क्या है इंक्लूड, जैसे कि हम बात कर ले शार्क हो गया आपका, जस्ट क्या है स्केट्स हो गए, और मोस्टली मराइन जितनी भी हो गई थर्टीन ऑर्डर आते हैं इनमें लगभग लगभग, ये आपके इलास्मो ब्रांचेस से बिलोंग करते हैं। क्लियर है, शार्क, स्केट्स और ये जितने भी हमने बताए ये आपके क्लास इलास्मो ब्रांचेस से बिलोंग करते हैं। याद रखिएगा इनका जो लोअर जो होता है गाइस फिक्स्ड होता है, लेकिन अपर जो होता है नॉर्मली हमारा अपर जो फिक्स्ड होता है, लोअर जो क्या होता है मूवेबल होता है, बट इनका जो लोअर जो होता है गाइस फिक्स्ड होता है, और अपर जो क्या होता है गाइस, अपर जो क्या होता है गाइस बताइए बताइए, अपर जो मूवेबल होता है, जस्ट क्या होता है फ्यूज नहीं होता है, फ्यूज नॉट फ्यूज लिख देता हूँ, ठीक है, आप समझ जाएंगे।
देन गाइज यहाँ पे आ, हम बात कर रहे हैं सब क्लास होलोसेफेली की बात कर रहे हैं। तो इसमें जो स्केल्स होते हैं गाइज एब्सेंट होते हैं, स्केल्स नहीं पाए जाते। और बात करें यहाँ पे गिल स्लिट्स जो है गाइज फोर गिल स्लिट्स होते हैं जो कि कवर होता है एक कार्टिलेजिनियस ओपरकुलम के द्वारा, यानी jaws do not have teeth and क्या है जॉज प्लेट। और साथ ही इनके जॉज के पास क्या होता है, टीथ नहीं होते और जॉज प्लेट नहीं प्रेजेंट होता है। अपर जो जो गाइज फ्यूज्ड होता है क्रेनियम के साथ। यहाँ पे अपर जो क्या है इनमें हेलोसेफेली की बात करें, होलोसेफेली की बात करें, ये क्या होता है अपर जोज यहाँ पे फिक्स्ड होता है। याद रखिएगा ये जो हमने करेक्टर बताया था इलास्मोब्रांची का बताया था, इसमें अपर जो क्या होता है गाइज फिक्स्ड नहीं होता है, ठीक है, इस बात का याद रखिएगा, फ्यूज्ड नहीं होता है। एंड क्लैस्पर्स इसमें प्रेजेंट uh, होते हैं। देन एक और क्लास यहाँ पे बात करी जा रही है जो कि एक एक्सटिंक्ट क्लास है, एकेंथोडी की बात की जा रही है। ये एक्सटिंक्ट ग्रुप है uh, जो कि आपका गाइज वैसे फिश है जिनमें कि आपके कैसे आते हैं, जस्ट इनमें स्टॉट स्पाइंस प्रेजेंट होते हैं ना, स्पाइनी होते हैं ये काफ़ी ज़्यादा। डोर्सली इनमें क्या होता है गाइस, स्पाइंस प्रेजेंट होते हैं। और इस तरीके से जस्ट मैं बताता हूँ एक ड्रॉ करके, फिर इस तरीके से काफ़ी एकदम शार्प स्पाइन इनके जस्ट फिन में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। ये रहा इस तरीके का फिश होता है और इस तरीके का शार्प एकदम एकदम क्या होता है इनका फिन प्रेजेंट होता है, ठीक है। इन पे भी पेयर्ड फिन पाए जाते हैं। और ये कहाँ से आपको मिले, ऑर्डोविशियन पीरियड यानी लेट पर्मिनियन पीरियड से लेके, मतलब ऑर्डोविशियन पीरियड से लेके लेट परमी, पर्मिनियन पीरियड से ये अभी तक जिंदा हैं, मतलब, मतलब रहे हैं, सॉरी जिंदा थे ये, ठीक है, क्योंकि ये एक्सटिंक्ट हो चुके हैं। देन यहाँ पे हम बात कर लें एक्टिनोफ्रेंजी की बात कर लें, यानी जितने भी आपके रेड फिशेज आ गए, रे फिन फिशेज आ गए, ठीक है, स्केलेटन इनके बोनी होते हैं, ठीक है, इनके जो इस, इस तरीके का चोंच होता है फिश के ऊपर जो है ना गाइस, इनके माउथ के पास क्या है गाइस, इस तरीके का चोंच देखने को मिलता है। डॉल्फिन मत समझ लेना इसको, ठीक है, इस तरीके का कुछ फिश होता है जो कि आपके इस तरीके के होते हैं, ठीक है, इनके पास चोंच पाया जाता है, किसी के आर इस जस्ट होता है ना इस तरीके का भी होता है, बहुत तरह तरह के होते हैं। तो इनका जो होता है गाइस बॉडी होता है गाइस, स्केलेटन कैसा होता है गाइस, बोनी होता है। गिल कवर जो है इन पे एक बोनी ओपरकुलम इनके ऊपर पाया जाता है। और साथ ही इसमें paired fin supported by dermal rays, यानी क्या है यहाँ पे पेयर्ड फिन जो है गाइस पाया जाता है जो कि डर्मल रेज होते हैं। और स्विम ब्लैडर भी इनमें फंक्शन कैसा करता है, हाँ बोएंसी, जस्ट ये वर्ड मेरे को याद नहीं आ रहा था। इनका जो एक स्विम ब्लैडर का मेन फंक्शन क्या होता है कि ये बोएंसी को मेंटेन करते हैं, उत्प्लावकता जिसे हम कहते हैं जस्ट फिजिक्स में, है ना। बोएंसी यानी वाटर क्या करती है, एक फोर्स एग्जर्ट करती है किसी भी स्पीसीज पे। क्या है गाइज, किसी भी स्पीसीज पे वाटर क्या है, एक फोर्स एग्जर्ट करती है। जब कभी मछलियां मारी जाती है तो वो पानी के ऊपर तैरने लगती है, क्यों? क्योंकि वो जस्ट उस बॉयंसी को फेस नहीं कर पाती है, क्योंकि वो तो एक तरीके से मृत है। जब वो स्पीसीज जब जिंदा होती हैं तो गाइज उनके पास फिन्स प्रेजेंट होते हैं, सॉरी ब्लैडर प्रेजेंट होते हैं, स्विम ब्लैडर प्रेजेंट होते हैं, जो कि उनको एक क्या है, एक बोएंसी क्रिएट, एक बैलेंस क्रिएट करके देती है, ठीक है। यहाँ पे हम बात करें स्विम ब्लैडर की, ठीक है। तो ये आपके chondricthyes में मिलते हैं स्विम ब्लैडर, नहीं chondricthyes में स्विम ब्लैडर नहीं मिलते हैं, लेकिन यहाँ पे हम किसके, हाँ chondricthyes में ही मिलते हैं शायद, ठीक है। देन यहाँ पे वेंट्रिकल जो है गाइज, यहाँ पे आर्टिकल और वेंट्रिकल डिवाइडेड नहीं मिलेगा, यानी हार्ट में जो दो चैम्बर पाए जाते हैं, हार्ट में जो दो चैम्बर पाए जाते हैं गाइज, वो आपको डिवाइडेड नहीं मिलेगा। तीत जो है गाइड कवर्ड होगा इनेमल के थ्रू, अभी मैंने बताया था इनेमल होता है जस्ट आपका एक पार्ट जो कि आपके प्लेकॉइड स्केल्स में होता है, काफी टफ होता है वो, ठीक है। देन क्लेडिस्टा की बात करें, जिसे हम बिचर्स कहते हैं, बिचर्स, इनमें रोम्बॉइड और गेनॉइड स्केल्स पाए जाते हैं, लंग्स इनमें और स्पाइरिकल प्रेजेंट होते हैं। देखिए लंग्स होते हैं इनके अंदर जो फिश है, लंग्स पाए जाते हैं। डोर्सल फिन जो है कंसिस्ट कितने हैं, टेन फाइव टू एटीन फिनलेट्स, यानी uh, जो फिन्स होते हैं ना गाइस, यहाँ पे कुछ इस तरीके से फिनलेट्स होते हैं, तो पा, पाँच से अट्ठारह फिनलेट्स प्रेजेंट होते हैं, जिन्हें हम पॉलिप टेरस कहते हैं। यानी जस्ट एग्जांपल की बात करें हम, क्लैडिस्टा में पॉलिप टेरस जो है गाइज एक स्पीसीज पाया जाता है, सोलह स्पीसीज पाए जाते हैं टोटल पॉलिप टेरस का, ठीक है। तो उनमें कुछ इस प्रकार का फीचर पाया जाता है। इसी प्रकार से सब क्लास कॉन्ड्रोस्टाई की बात कर रहे हैं हम, जिनमें आता है आपका फेडल फिश आता है या स्टर्जन आता है, ठीक है। अभी जैसे कि हम बात करें स्टिंग फिशेस, स्टिंग फिशेस जो है ना, जो कि आपका पेडल स्टर्जन जो हो गया, स्टिंग फिशेस होता है गाइज, ये जो होता है काफ़ी ज़्यादा मतलब खतरनाक सा होता है, देखने को लगता है ये। प्राइमरली ये कार्टिलेजिनियस होते हैं, कॉडल फिन इनमें हेटेरोसिरल होता है। अभी देखिए एक होमोसिरल और हेटेरोसिरल आएगा एक वर्ड, आगे हम इसके बारे में पढ़ेंगे, जस्ट आपको एक बार बता देता हूँ। होमोसिरल और हेटेरोसिरल, हेटेरो हेट हेटेरो, हाँ ठीक है, सीरल, सीरल, ठीक है। ये आपके टेल्स के टाइप होते हैं, टेल्स आपके दो टाइप के होते हैं। कॉडल फिन जो होते हैं गाइज वो आपके दो टाइप के होते हैं फिशेज में, एक होता है होमोसिरल। होमोसिरल जो होता है गाइज वो किस टाइप का होता है मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ। तो होमोसिरल होता है गाइज, होमोसिरल नहीं डायप्सिरल होता है शायद, क्या होता है गाइज, हेटेरोसिरल और डायप्सिरल होता है, ठीक है। आई थिंक uh, सही बोल रहा हूँ मैं, है ना। हेटेरोसिरल होता है ना गाइस, जस्ट उसके जो फिश होते हैं उसका जो इस तरीके का जो पूंछ होता है गाइस वो इक्वल नहीं होता है, समझ में आ रहा होगा आपको। ये जो फिश का जो ये टेल है गाइस जो डिवाइडेड है, एक आपको बड़ा और एक छोटा कुछ इस प्रकार का आपको मिल जाएगा। लेकिन हम बात करें डायप डायपसिरल की बात करें, डायपसिरल होता है शायद, ठीक है, डायपसिरल होता है, इसमें आपको जो है एकदम इक्वल देखने को मिल जाएगा। क्या है गाइस, बिल्कुल जो फिश का जो टेल पाया जाता है वो आपका ऊपर नीचे यानी डोर्सली वेंट्रली दोनों ही आपका इक्वल मिलेगा, ठीक है। तो कुछ इस तरीके का यहाँ पे बात किया जा रहा है, यहाँ पे हेटेरोसिरल की बात की जा रही है। तो रे फिन में जो आ, क्या कहते हैं कॉडल फिन होता है, टेल फिन होता है, वो क्या होता है गाइस, हेटेरोसिरल होता है, इक्वल नहीं होता है। और बात करें फिन रे नंबर्स की बात करें तो यहाँ पे इसको मतलब इसको सपोर्ट प्रोवाइड करता है, ठीक है। Then ganoid scale large scale में मिल जाएंगे, और स्पाइरिकल्स जैसे कि पॉलीडॉन, एसिप क्या है, एसिपेंसर हो गए, छब्बीस स्पीसीज मिल जाएंगे फ्रेश वाटर में, है ना, और एंड्रोमस होते हैं। फिर आता है एक आपका नियोपेट्रेंजी आता है, जिसमें कि गार्स, बोफिन, टेलियोस, ये सारी फिशेज आपके आते हैं। इनका जो स्केल्टन होता है गाइस बोनी होता है, कॉडल फिन प्राइमरली कैसा होता है, होमोसिरल होता है। सही तो बोल रहा था मैं, होमोसिरल, ये दोनों इक्वल होते हैं, ठीक है। डाइपसिरल, होमोसिरल आई थिंक एक ही होता होगा, ठीक है। उसके बारे में हम बात करेंगे, चर्चा करेंगे इसके नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। यानी कुछ इस प्रकार का होता है, यहाँ पे मैं बता देता हूँ। ये आपके दोनों साइड से गाइस क्या होंगे गाइस, इक्वल होंगे, यानी ये डोर्सल साइड से और वेंट्रल साइड से बिल्कुल इक्वल पाए जाएंगे, ठीक है। देन यहाँ पे और क्या क्या रह गया, स्कैरोपेट्रेंजी रह गया। क्या है स्कैरोपेट्रेंजी, ये लोब फिन्ड फिशेज होते हैं। हाँ, यहाँ पे एक चीज और था, एग्जांपल्स की बात करें, एमिया, एमिया में आपके आ गए लैपी, लैपिस्ट, क्या है ये, स्टोसस, हाँ लैपिस्टोसस हो गए। और ये क्या है, जो वर्ड्स bony fish है ना, जस्ट इसी से मतलब इसी में मतलब आता है, जस्ट ये bony fishes ही कहलाते हैं ज़्यादातर, मतलब है ही ये bony fishes. सत्ताईस हज़ार इनके स्पीसीज आपको मिल जाएंगे पूरे समुद्र में या फिर जहाँ भी एक्वेटिक एनवायरनमेंट है। स्कार, ये आपका नेक्स्ट वाला जो क्लास है, इतना ज़्यादा क्यों हो रहा है आज, पता नहीं क्या हो रहा है। देखिए लोब फिन फिशेज हो गए, जिसका स्केलेटन आपको बोनी मिल जाएगा, गिल कवर्ड मिल जाएगा, किसके द्वारा, बोनी ओपरकुलम द्वारा, और पेयर्ड फिन थिक्स और इंटरनल स्केलेटन मस्कुलेचर सपोर्ट करने के लिए डाइफेरल सिल सेरल टेल पाया जाता है, और इंटेस्टाइन स्पाइरल वेल्व होता है, और एट्रियम और वेंट्रिकल, ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं। यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स दे रखा है, जैसे कि लैटिमेरिया, नियोसेरेटोडस या फिर लैपिडोसिरन, या फिर हमारा और क्या क्या है, प्रोपेट्रस है, ठीक है। ये सारे एट स्पीसीज आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो आज के वीडियो में हम इतना ही रखते हैं, बाकी ऐसे कि क्यू वन है, यहाँ पे पूछा जा रहा है कि form the information given the section above, construct a flow chart and showing a broad classification of fish, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एक फ्लो चार्ट बनाना है, जैसे कि अभी मैंने यहाँ पे एक फ्लो चार्ट बना के आपको दिखाया भी था। ये देखिए यहाँ पे दिखा देता हूँ जस्ट एग्जाम्पल के तौर पे, कहाँ चला गया भाई, छोटा करता हूँ तब हम हमें दिखेगा। हाँ बहुत छोटा हो गया ये तो, ठीक है। तो यहाँ पे जस्ट मैंने एक क्या है गाइस फ्लो चार्ट बनाया था, जिसमें कि आपको आ, मैंने ये दिखाने की कोशिश की थी कि यहाँ पे आपके फ्लो चार्ट में आ, किस तरीके से हम इनको आ, दिखा सकते हैं। तो आपको ऑस्टियोक्थाइज और chondricthyes में आपको फ्लो चार्ट बना के दिखाना है। जस्ट यहाँ पे पता नहीं मिट गया, रिमूव हो गया, क्या हो गया, बहुत ही ज़्यादा स्लो चल रहा है कंप्यूटर। खैर कोई बात नहीं, आई होप सो आप सभी को समझ में आया होगा आज की लेक्चर, आज बहुत अच्छी लगी भी होगी। नेक्स्ट जो है हम उनमें है क्या है कि कैरेक्टरिस्टिक ऑफ क्या है cartilaginous fishes के बारे में हम जानेंगे, ठीक है। नेक्स्ट जो है हमारा कार्टिलेज, हाँ ये देखिए ये कुछ इस तरीके का फ्लो चार्ट होता है, ठीक है। तो इस तरीके का आपको फ्लो चार्ट बनाना है, खुद से कोशिश करिएगा कॉपी में। देन इसके बाद जो है ये जस्ट मेरे तरफ से आप होमवर्क ले लीजिए, है ना, होमवर्क वगैरह करते नहीं आप। देन.
नेक्स्ट हमारा टॉपिक क्या है, तो हम उसके बाद हम पढ़ेंगे cartilaginous fishes के बारे में पढ़ेंगे, यानी chondricthyes बहुत अच्छे से ब्रॉडली अच्छे से पढ़ेंगे। ये तो हमने जस्ट नॉर्मली हमने जाना है इस चीज़ के बारे में, ठीक है, इसके बारे में और भी हम डिटेल में चर्चा करेंगे। तो I hope so आप सभी को ये वीडियो अच्छी लगेगी और इंटरेस्टिंग लगेगी। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट में करके पूछ सकते हैं, और अगर आ, क्या है, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाएगा, बेल आइकन बटन प्रेस कर देंगे तो हमारी वीडियोस की जो नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी और वीडियो आप कंटिन्यू रहेगी, चिंता मत करिए। हम कोशिश करेंगे कि आपको टाइम टू टाइम सारी videos वगैरह प्रोवाइड कराते रहें। तो मिलते हैं इसी वीडियो के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।